लेकिन आज का दौर ऐसा है कि भाई प्रियदर्शन के नाम से ही डर लगता है कि भाई प्रियदर्शन ने मूवी बनाई है नहीं देखूंगा। भाई लिटरली हंगामा टू नहीं देखे हो ना, प्राइम एग्जांपल है, देख लेना भाई, इतनी बेकार है।
ऐसा हंगामा टू
हाँ, हंगामा 2 अच्छी नहीं थी, बहुत बेकार थी।
मालामाल वीकली का सेकंड पार्ट भाई बेरेबल नहीं है।
मालामाल वीकली 2 मैं तो यहीं आता हूँ तब मेरे को सुनाई देता है।
प्रियदर्शन ने जिससे ये हुआ ना,
मैं मालामाल वीकली 2 कब आई कब गई मेरे को पता भी नहीं।
मेरे को भी नहीं पता चला। बात ये है ना, मॉडर्नाइजेशन का ना बुरा इम्पैक्ट पड़ा है प्रियदर्शन प्रियदर्शन पे कि भाई वो चीजों को मॉडर्नाइज नहीं करवाया।
हम्म
अगर वो अपना पुराना टच ही देगा ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है, पर वो वही वही बात है कि वो नया टच जो दे रहा है वो बंदे एक्सेप्ट कर नहीं रहे।
हम्म चाहो तो उस टाइम में बना लो मूवी कि वही
है?
और
टाइम पीरियड है, बताओ ही मत कि 2022 चल रहा है तेईस चल रहा है।
हाँ नहीं नहीं, प्रियादर् मैं प्रियदर्शन को लेकर, मैं जब से प्रियदर्शन को फॉलो कर रहा हूँ उनको लेकर के मतलब अच्छी बात क्या बता है, प्रियदर्शन अगर कोई मतलब सोशल बेसिस अगर मूवी बनाते हैं तो उस पर बहुत अच्छा उनका टच होता है।
हम्म।
आक्रोश, गर्दिश, ये सारी की सारी मूवी
हम्म।
तो प्रियदर्शन ने बनाया भाई।
प्रियदर्शन की है। हाँ अजय देवगन, तो ये सारी मूवी एकदम अलग जॉनर से हटकर है, लेकिन अगर वो टॉपिक को सीरियस लेकर के बनाने लगे ना तो रिजल्ट माला माल वीकली का सेकंड पार्ट आता है, फिर धमाल आता है।
गाने में
और भी मलयालम मूवी उन्होंने मोहनलाल के साथ मिलकर बनाई थी, इत,
हाँ।
धमाल ठीक थी, धमाल खराब नहीं थी।
इतने बड़े वीएफएक्स थे ना उसके मूवी के, इतने बेस्ट थे, लेकिन मूवी मैं बोर कर रही थी बहुत ज्यादा।
हम्म
ये दिक्कत है प्रियदर्शन के साथ में।
हम्म।
मैंने पोस्टर देखा है उसका, मोहनलाल वाली जो मूवी है ना, बड़े एपिक टाइप की कुछ मूवी है ना, पीरियड ड्रामा है ना वो शायद।
और वो दे धना, हाँ मैं भाई वीएफएक्स बाप लेवल का वीएफएक्स है, बहुत बहुत अच्छा है, लेकिन फिल्म भाई बहुत मार खाती, बहुत
आदि पुरुष जैसा तो नहीं होगा आदि।
मैं ये मैं ये बोल रहा था कि प्रियदर्शन का मैं कहीं पढ़ रहा था कि बीच में उन्होंने बहुत टाइम तक काम छोड़ दिया था ना सब कुछ।
हम्म,
काम नहीं, मतलब उनके कंटेंट को देख करके मतलब जैसा आना चाहिए था ना डिमांड वैसी नहीं आ रही थी, इसके लिए सब लोग पीछे हट गए थे प्रोड्यूसर प्रियदर्शन के नाम से ही कि भाई अभी कंट, क्योंकि I think मेरे को जहाँ तक याद है दे धनाधन बहुत बड़े स्केल पर बनाई गई थी, अच्छे अच्छे एक्टर्स लेकर के बनाई गई थी, और शायद से फिल्म नहीं चली थी कुछ, उस फिल्म को लेकर के बहुत बवाल हुआ था।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
अच्छा।
तो उसके बाद से प्रियदर्शन बोलते ना डिस्ट्रीब्यूटर से लेकर स्टूडियो सबकी नजर में आ गया था, वहां से उनके करियर का डाउनफॉल शुरू हो गया। ये दिक्कत हुई।
हम्म।
एक तो ये है कि अपने ना, अपने यहाँ पे क्या है कि कोई कोई अगर एक प्रोजेक्ट से उठ के आया ना तो भाई उसको सौ प्रोजेक्ट पकड़ा देते हैं।
हाँ।
तुम सौ प्रोजेक्ट किसी को पकड़ा रहे हो और तुम सोच रहे हो उससे रिजल्ट सेम एक्सपेक्ट कर रहे हो कि अच्छा ही आता रहे, भाई वो बंदा बर्नआउट हो जाएगा, तुम्हें फिर एक पॉइंट पे तो प्रॉब्लम होनी ही है।
हम्म।
तो ऐसे लोगों को ना उल्टा इंडस्ट्री को टाइम देना चाहिए कि तू भाई ऐसा कर, टाइम ले, आराम से लिख, आराम से प्रोसेस कर और तब आ, बजाय कि बॉयकॉट कर देना कि नहीं भाई अब उसको लेना ही नहीं है। भाई तुम मतलब बच्चे हो क्या, तुम भैंस की टांग ऐसे कौन ऐसे कौन लोगों को
छोटी बच्ची हो गया यार।
वो उनका उनका बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से चलता होगा ना कि भाई जब तक पैसे निकाल सकते हैं निकालो, फिर मूव ऑन कर जाओ, वो रहता है।
हायर करता है? I mean I mean creative
और लेकिन मैं ये भी मानूंगा प्रियदर्शन ने जितने भी कंटेंट बनाए सब म- मलयालम मूवी की रीमेक थी ये थी, लेकिन उसको बोलते हैं कि प्रॉपर अडेप्टेशन, जिसको अडेप्ट करने के बाद उन लोगों ने पूरी सिचुएशन सब कुछ बदल दी।
हम्म हम्म हेरा हेरा फेरी दो दोनों की दोनों पहली तो रीमेक है शायद और दूसरी वाली इंस्पायर्ड है।
हम्म।
दूसरी वाली भाई इधर आता है गाय रिची। गाय रिची की जितनी पहले की लेजेंड मूवीज है ना,
हाँ गाय रिची की मूवी हाँ।
हम्म हम्म हम्म।
उनका उठा उठा के उठा उठा के यहाँ पर कॉन्सेप्ट पेला जा रहा था।
हाँ।
ये दिक्कत हो रही थी। मैं अभी अपने वीडियो में ही बोला था, लगता है हेरा फेरी थ्री के लिए उनको गाय रिची की कोई फिल्म नहीं मिल रही है, इसके लिए उन लोगों ने अटका दिया। क्या पता अभी जेंटलमैन को पता लगा उठा करके उन लोगों ने रीमेक कर दिया तो हेरा फेरी फोर बन गई।
कौन से अच्छा गाय रिची की जेंटलमैन मैंने नहीं देखी।
हाँ पता लगा उसको उठा करके इन लोगों ने कॉमेडी बना दी। कुछ भी हो सकता है भाई। अ, बोलते ना, मैं मैं फिरोज नडियाडवाला पे कभी भरोसा नहीं करता।